हेलो, वेलकम तो WSQTEC, आज की इस वीडियो में देखेंगे, हाउ तो जणरेट एंड प्लॉट यूनिट स्टेब सीक्वेंस, तो यूनिट स्टेब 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 स्क्वेंस क्या होता है, पहले वो देख लेते हैं एक बार, तो यहां पर मैंने लिख रखा a unit step sequence का expression, इसके अंदर u t होता है वो unit step बोलता है, इसकी value 1 कब होती है, जब t greater than और equals to 0, और 0 कब होती है, जब t less than 0, यानि कि t less than 0 के लिए तो यह हमेसा 0 रहेगा, और t greater than 0, और equals to zero के लिए हमें सब one रहेगा तो ये दो expression है जो हमें implement करना है MATLAB के अंदर चलिए start करते हैं इसके अंदर सबसे पहले दो command use में आएंगे उन दोनों commands को देख लेते हैं पहला command है zeros and दूसरा command है ones zeros command zero value को assign करने के लिए काम में आता है जैसे मैं one row और ten columns के अंदर ten values को zero assign करना चाहता हूँ तो उसके लिए command के लिखूंगा zeros z e r o s one row and ten columns तो क्या करेगा ये एक से दस तक की value को zero assign कर देगा तो यहां enter करते ही आप देखेगा यहां पर answer के अंदर ten columns के अंदर zeros आ गए हैं इसको मैं यहीं पर run कर देता हूँ यह देखिए single row के अंदर ten columns के अंदर ten zeros assign हो चुके हैं वैसी अगर मैं once assign करना चाहता हूँ तो command is one row के अंदर अगर मैं ten once assign करना चाहता हूँ तो ten लिख दूँगा और enter तो यहां पर सारे one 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 आ गए अब मुझे क्या implement करना है कि t less than अगर zero हो तो zero assign करना है और greater than equals to zero हो तो सबको one assign करना है तो उसके लिए जो command use में लेंगे इन दोनों का combination होगा तो चलिए इसको लिखेंगे कैसे मैं ले लेता हूँ तो यू इक्वल्स टू स्क्वायर बैकेट के अंदर मुझे एक ही रो के अंदर सारी वैलिव असाइन करनी है तो मैं लूंगा जीरो वन कॉमा टैन यह क्या कि इसने जीरो असाइन कर दिये अब सिमिलर्ली अगर मैं वन्स लें वन्स कॉमा 11 वैल्यू के लिए यह टैन वैल करता हूं तो यू की वैलिव आप देख सकते हैं पहले दस वैल्यू जिरो आई यह बागी आगे कि दस वैल्यू वन आहिए तो अगर मैं इसको प्लॉट करनो घर जैनली हम इसको जब प्रोग्राम में स्टैफ फंक्शन बनाएंगे तो कैसे करेंगे उसके लिए मैं पहले एक स्क्रिप्ट फाइल लेता हूं उसके अंदर प्रोग्राम करते हैं इसको नाम देता है स्टेप इसको मैंने सेव कर दिया अब इसके अंदर सबसे पहले मुझे वैरिबल लेना पड़ेगा कि मुझे वैल्यू कहां से कहां तक लेनी है यानि रेंज रिसाइड करना पड़ेगा मैं रेंज ले लेता हूं माइनस 10 से प्लस 10 तक सपोज एन ले लेता हूं जो रेंज की की 21 हमें प्लॉट करना युनिट स्टेफ फंक्शन तो वही कमांड लिख देंगे वापे सीव इक्वल्स टू स्क्वायर बैकेट के अंदर जीरो वन रो टैन कॉलम तक और उसके बाद जैसे टैन कॉलम मेंज जीरो के पहले वाली सारी वैल्यू अगी अब यहां पे अब ज 10 कॉलम होगे और 11 कॉलम होगे तो तो मानस 10 से प्लस 10 तक 21 वैल्यू होती है तो वही 21 वैल्यू तक ले लिए उसमें हमने आधी वैल्यू 0 के पहले वाली 0 ले लिए और 0 के जिस बाद वाली सब 1 ले लिए तो अब इसको हम देखना चाहते हैं प्लॉट करके हमारा काम तह प सते मकमन्द क्या यूज में होता है स्टेमzwol को मौफ टेलेगा डिस्कृट वैल्यू इन इकी development वैल्यू यह यहांपर जिसके अंदर किया हुआ ? ZERO के पहले वाली सारी वेल्यव जिरो और 0 के बाद वाली सारी वेल्यॵ 1 है अब इसको चाहते हूं थोड़ा सा अच्छी से देखे यह भी देख रहा है दिख रहे आपको यह पूरा 0 line पे आ गया है और पूरा maximum पे आ गया 1 पे तो मैं चाहते हूं पर थोड़ा सा आडिस्ट करूँ तो इस अड्रत के लिए हम क्या दो व Kid ओ of हज्टार वह ओड्र था तो इस पर सभूनांड तो चलिए पर são मले लिते हैं अब इक्सेसज्ट कमान्ड यूज लेने के बाद क्वें करना है उसको एइड़ेस्ट करना है ता कि वो पीच मेन दिखें एकसेस ज्यादा और X maximum 10 तक है तो मैं थोड़ा से ज्यादा देता हूं 12 वाई मिनमम जिरो से बीच में प्लाट हो रहा है तो मैं माइनस वन से लेके तो तक प्लाट कर देता हूं अब देखते हैं कैसे दिखता है देखिए वह फोड़ा सा क्लेर दिख रहा है यहां पर दिखा है जीर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर जरूर करें डबलूस क्यूब टेक चैनल पर लेटेस्ट वीडियो की अपलोड की नोटिफिकिशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें